शिक्मानने राउल गांदी की रंदीप सुर्जेवाला जी कमल नाथ जी गुविन सिंग जी दिग्विजे सिंग जी कमलेश्वर पतेल जी जीतु पत्वारी जी तंका जी सुरेश पचोरी जी कांतिलाल भूरिया जी कुनाल चोधरी जी स्टेज पे कॉंग्रेस पार्टी के वरिष्ट नेता हमारे प्यारे कारे करता भाईयों और बहनों मध्यप्रदेश के युवाओ प्रेस के हमारे मित्रों आप सबका यहां बहुत बहुत स्वागत आप दूर दूर से आए हैं इसके लिए दिल से बहुत बहुत धन्यवाद विचारदारा की लड़ाई है एक तरफ कॉंग्रेस पार्टी दूसरी तरफ RSS और BJP एक तरफ गांदी जी दूसरे तरफ गोट से यह भाईया इंतो दिखाई नहीं दे रहा है भाईया प्रेस वाले थोड़े नीचे हो जाएं तो लोगों को दिखें बात सही है क्योंकि प्रेस वाले हमारी मीटिंग तो दिखाएंगे ही नहीं तो एक तरफ गांदी जी दूसरी तरफ गोट से एक तरफ नफरत और हिंसा अहंकार और दूसरी तरफ महबब आदर भाई चारा अब देखिए जहां भी यह जाते हैं नफरत फैलाते हैं गुस्सा पैदा करते हैं अब हुआ क्या अब मध्यप्रदेश में मध्यप्रदेश का इनसे नफरत करने लग गया है जो उन्होंने जंता के साथ किया अब जंता उनके साथ कर रही है और इसलिए हमने ये साथ यात्राएं जन अक्रोश यात्राएं मध्यप्रदेश में निकाली हैं इससे पहले भारत जोड़ो यात्रा में कन्या कुमारी से हम कश्मीर तक चले और मध्यप्रदेश से पैदल निकले कमलनाज जी कितने किलोमेटर चले थे हम यहां नहीं नहीं मध्यप्रदेश में तोटल कितने चले थे नहीं नहीं यात्रा कितने किलोमेटर चली थी लगबग 180 किलोमेटर यह देखे तीन सो सत्तर किलोमेटर हमारी यात्रा मध्यप्रदेश में चली थी किसानों से मिले, युवाउं से मिले, माताएं बेहनों से मिले मुझे सिरफ दो तीन बाते कहीं सबसे पहले, मध्यप्रदेश हिंदुस्तान में भरष्टचार का सेंटर है और जितना भरष्टचार बीजेपी के लोगों ने मध्यप्रदेश में किया है पूरे देश में ये नहीं किया है बच्चों के फंड्स, मिड्डे मील के फंड्स, स्कूल यूनिफॉर्म के फंड्स चोरी किये महाकाल कॉरिडॉर में बीजेपी ने पैसा चोरी किया वियापम स्कैम को आप सब जानते हो एक करोर युवाओ को इन्होंने नुकसान पहुँचाया MBBS की सीट्स बेची जाती है और पेपर लिग किये जाते है ये इनका राज है दूसरी बात किसानों ने अपनी बात बताई किसानों ने कहा और यहां आप सोया भी नुगाते हो आप इसको सबसे अच्छी तरह समझोगे कि हमें मध्यप्रदेश की सरकार सही दाम नहीं देती है अब आप जाईए चट्रिस गड़ में जाईए पास जाईए दूर नहीं है चट्रिस गड़ जाईए और चट्रिस गड़ के किसी भी किसान से आप पूछिए चट्रिस गड़ में धान के लिए किसानों को कितना पैसा मिलता है कॉंग्रेस की सरकार कितना पैसा देती है हमने वाइदा किया था दो हजार पांच सो रुपए धान के लिए दिये जाएंगे और चतिस गड़ में जो हमने वाइदा किया वो हमने वाइदा पूरा करके दिखा दिया मध्यप्रदेश में करजा माफी का वाइदा किया चतिस गड़ में किया राजिस्तान में किया करनाटक में किया हर स्टेट में हमने करजा माफी की थी यहां पर कमल नाच जी करजा माफ करवा रहे थे और यहां आपको दोका देके आपकी सरकार को BJP वालों ने चोरी कि सब्सक्राइब बात है अट भाई और बेनों अठारा हजार किसानों ने यहां पे पिछले अठारा साल आतम हत्या की है तीन किसान हर रोज मध्यप्रदेश में मरते हैं यह इनकी सरकार है क्यों क्योंकि यह चुने हुए लोगों के लिए काम करते हैं पहली बार हिंदुस्तान की हिस्ट्री में पहली बार किसान टैक्स दे रहा है इन्होंने जी एस्टी लागू की और पाँच कानून लाए काले कानून किसानों को दबाने के खतम करने के कानून हिंदुस्तान के सारे के सारे किसान इनके खिलाब खड़े हो गए नरेंद्र मोधी जी कहते है किसानों के फाइदे के लिए मैं ये कानून काले कानून लाया हूँ अगर किसानों के फाइदे के लिए कानून लाए तो किसान सडक पे क्यों उत्रे हैं नरेंद्र मोधी जी कहना चाहते थे कि किसानों को कोई समझ नहीं है किसान अपने हित को नहीं जानते नरेंद्र मोधी कहना चाहते थे कि हिंदुस्तान के दोती नरब पती अदानी जी किसान को फायदा पहुचाने के लिए काम करते हैं भाई और वेनों आप करनाटक जाईए राजिस्तान जाईए चत्तिस गड़ जाईए हिमाचल जाईए हमारी सरकारें गरीबों के लिए कमजोर लोगों के लिए काम करती हैं करनाटक में हमने पांच गैरंटी दी गरीबों के लिए महिलाओं के लिए किसानों के लिए आप जाईए करनाटक में जाईए करनाटक की महिलाएं बस में जाने के लिए एक रुप्या नहीं देती हैं मुफ्त में घुमती हैं कहीं भी जाना हो करनाटक में करनाटक की महिलाएं फ्री में जाती हैं हर महिने उनके बैंक अकाउंट में सीधा पैसा आता है सरकार पैसा देती है 36 गड़ में जाईए किसानों का कर्जा माफ किया किसानों को सही दाम दिलवाते हैं राजिस्तान में जाईए स्वास के बारे में पूछिए मुफ्त में वहाँ पे दवाई मिलती है 15 लाट रुपे का वहाँ पे फ्री में इलाज होता है हाट सर्जिरी करवानी हो बड़ी से बड़ी सर्जिरी करवानी हो राजिस्तान में जाईए पता लगाईए राजिस्तान की जंता को वहाँ पे फ्री में सर्जिरी मिलती है सरकार जंता के लिए चलनी चाहिए सरकार किसी संगटन के लिए या एक दो बड़े उद्योग पतियों के लिए नहीं चलनी चाहिए और ऐसी ही सरकार हम यहां मध्यप्रदेश में चलाना चाहते हैं और कमलनाथ जी का काम आपने देखा है काम करना जानते हैं और जो उन्होंने काम शुरू किया था वो काम वो मध्यप्रदेश में पूरा करने जा रहे हैं मैं आपसे आखरी बात कहना चाहता हूं पार्लमेंट में मैंने अधानी जी की बात उठाई बाशन दिया जैसे ही मैंने अपना पार्लमेंट में अधानी जी का भाशन दिया वैसे ही बीजेपी ने मेरी लोकसभा की जो सदस्यता है उसे रद कर दी खतम कर दी आप सोचिए अधानी जी की रक्षा करने के लिए एक गम मेरी लोकसभा की जो सदस्यता थी उसको कैंसल कर दिया मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता करिये जितना करना है मैं सच्चाई बोलता हूं और देश के सामने एक सच्चाई अधानी जी है पोर्ट देख लीजिए एरपोर्ट देख लीजिए इंप्रस्ट्रक्टर देख लीजिए घान के साइलोज देख लीजिए हर जगे आपको अधानी जी दिखाई देंगे अधानी जी किसानों के जेब में से हर रोज जेब में से आपका पैसा लिया जाता है इंफ्रास्ट्रक्चर में डीजल में पेट्रोल में फर्टिलाइजर में आपके जेब में से पैसा निकलता है और सीधा इन दो उदियोग पतियों के जेब में जाता है मैंने मीडिया की बात की मैंने मजाग में कहा की मीडिया वाले हमारी मीटिंग तो दिखाएंगे नहीं मोदी जी का चैरा 24 गंटा दिखेगा शिवराई जी का चैरा 24 गंटा दिखेगा क्यों? क्योंकि इनका रिमोट कंट्रोल अदानी जी के हाथ में है देखिए ये मुस्कुरा रहे हैं प्रेस वाले मुस्कुरा रहे हैं इनके बिचारी की गलती नहीं है ये रिपोर्टर है इनकी गलती नहीं है ये सच्चाई जानते हैं रिमोट कंट्रोल पीछे से कंट्रोल गपता है एक और सच्चाई है और वो सच्चाई साइद अधानी जी से भी बड़ी सच्चाई है कुछ दिन पहले BJP ने महिला रक्षन की बात की महिला रक्षन में हमने एक सवाल उठाया कॉंग्रेस पार्टी ने उठाया BJP ने कोई जवाब नहीं दिया हमने दो चीज़े कहीं हमने पहले कहा देखिये यह महिला रक्षन जो आप कर रहे हो या अच्छा है इसको करना चाहिए मगर इसमें आपने दो छोटी सी लाइने लिख रकी हैं सबसे पहले इन लाइनों को आप मिटाईए लाइन क्या थी एक लाइन थी कि महिला रक्षन से पहले सर्वे करने की ज़रूरत है और दूसरी लाइन महिला रक्षन करने से पहले हमें जो डी नोटिफिकेशन होता है उसको करना है इससे क्या होगा इससे महिला रक्षन दस साल बाद होगा आज नहीं होगा तो हमने कहा पहले ये दो लाइनों को आप बदल लिए और उसके बाद हमने और भी गहरी चीज़ कही और सवाल पूछा कि महिला रक्षन में OBC अरक्षन क्यों नहीं है OBC अरक्षन महिला अरक्षन में आपने क्यों नहीं दिया नरेनर मोदी जी आप कहते हैं कि आप OBC के लिए काम करते हैं आप OBC के नेता हैं तो आपने महिला अरक्षन के अंदर के बीच में OBC अरक्षन क्यों नहीं किया अब बाशन से पहले मैंने आक्रे देखे और मैं हैरान हो गया बाईयों और वहनों नरेंदर मोदी कहते हैं कि BJP में OBC के MLA और MP है सबसे पहले कॉंग्रेस के तीन चीफ मिनिस्टर OBC हैं यह याद रखी आप हमारी चार सरकार हैं तीन हमारे OBC चीफ मिनिस्टर है दूसरी बात आप पार्लमेंट में विदान सभा में चले जाएए और BJP के किसी भी MLA से पूछ लीजिए MP से पूछ लीजिए आप से कुछ पूछा जाता है क्या जब कानून बनाए जाते हैं आप से कुछ पूछा जाता है आपको कहेंगे भईया हमार से कुछ कोई नहीं पूछता कानून RSS वाले लोग बनाते हैं कानून अपसर बनाते हैं कानून BJP के MLA और MP नहीं बनाते सच्चाई भईयों और बेनों एक और है सच्चाई यह है कि हिंदुस्तान को 90 अपसर चलाते हैं Cabinet Secretary और Secretary of Government of India हिंदुस्तान की सरकार को चलाते हैं 90 लोग यह कानून बनाते हैं यह निर्णने लेते हैं, पैसा किधर जाएगा कितना पैसा कहा जाता है अब मैं आप से सवाल पूछना चाहता हूं BJP के दस साल से सरकार है 90 अपसर सेक्रेटरी हिंदुस्थान को चलाते हैं मैं हिंदुस्थान के सब OBC से पूछना चाहता हूं नरेंद्र मोधी जी कहते हैं आपकी भागीदारी है हिंदुस्तान की सरकार में मध्यप्रदेश की सरकार में आप मुझे बचा दो आपका ध्यान इदुरोदर करते हैं दूसरा सवाल आपसे पूछता हूँ हिंदुस्तान की सरकार का बड़ेट बजट लाकों करोर रुपे का बजट है मैं आपसे पूछता हूँ ये जो तीन ओभी से अफसर है इनकी भागीदारी कितनी है ये बजट पे कितने रुपे पर निर्ने लेते हैं मुझे बता दो मैं आपको बताता हूँ तक्रीबन 45 लाक करोर रुपे का बजट है आप मुझे बताओ OBC अफसर कितने रुपे पर निर्ने लेते हैं मुझे बता दो नरेंद्र मोधी जी की OBC की सरकार है सब शान्त किसे को नहीं मालूँ क्यूं ये आपको नहीं बताना चाते है आपकी सच्चाई आपको नहीं बताना चाते है सच्चाई भाईयों और बैनों ये है कि हिंदुस्तान के पूरे बजट में पांच परसेंट की भागिदारी OBC के अपसरों के हाथ में है OBC अपसर तीन है नपे में से और पांच परसेंट बजट को कंट्रोल करते है ये है नरेंद्र मोधी जी का काम नरेंद्र मोधी जी OBC की सरकार नहीं चलाते है नरेंद्र मोधी जी का काम जो RSS ने उनको दिया है आपका ध्यान इदुर उदर करने का है नफरत फैलाने का है हिंसा पहलाने का है अगर सच मुझ में नरेंदर मोधी जी OBC के लिए काम करते थे तो 90 में से तीन अपसर OBC के कैसे है तीन चार साल पहले एक भी अपसर नहीं था OBC का हिंदुस्तान को तो ये चलाते है शिक्षा में कितना पैसा जाएगा स्वासने कितना पैसा जाएगा नरेगा कैसे बनेगा बोजन का अधिकार कैसे डिजाइन होगा ये तो ये अपसर निडने लेते हैं भाई और बेहनों OBC की सरकार नहीं है और देखिए जैसे ही मैं ये बात कहता हूँ आप नोट करना आज मैंने हाँ खुले में ये बात बोली है ये सारे के सारे टीवी कैमेरा बंद हो जाएंगे आप देख लिए ना ये सारे के सारे बंद हो जाएंगे क्योंकि जो सचाई है देश की कि ये जो सारे के सारी लूट हो रही है ये वियापम स्कैम जो है ये सारा पैसा ये आपका शिक्षा का पैसा स्वास का पैसा जो चोरी हो रहा है ये OBC की जेब में से पैसा चोरी हो रहा है ये मैं आपसे कहना चाहता है इसको आप मत भूलिए सबसे जरूरी चीज जैसे कमलनाजी को चोट लगी आपको चोट लगी सुना है लगी ना कमलनाजी यात्रा में निकले रत पे रत के कोने पे खड़े थे बहुत भारी भीड थी धक्का लगा गुटने पे चोट लगी कमलनाजी ने कमलनाजी जैसे ही आप हस्पताल गए पहला काम क्या हुआ? ने पहला काम क्या किया? बताइए? पहला काम डॉक्टर ने एकसरे लिया, एमराइ लिया. उसके बाद डॉक्टर ने कहा, हाँ, घुतने में ये प्रॉब्लम है. अब मैं कात्म मैं यही बात कह रहा हूँ. सब लोग कहते हैं हिंदूस्तान में OBC है धलित है जैनरल है आधिवासी है मकर जब हम सवाल पूछते हैं OBC कितने है जैनरल कितने है धलित कितने है आदिवाज से कितने हैं कोई जवाब नहीं दे पाता देखो मैं पूछता हूँ भाईया OBC कितने हिंदुस्तान में कोई नहीं दे सकता तो मैं यह कह रहा हूँ कि अब हो समय आ गया है कि हमें हिंदुस्तान का एक्सरे करना है यह पता लगाना है कि अगर 90 अपसर हिंदुस्तान को चला रहे हैं और उसमें से 5% बागिदारी OBC को मिल रही है तो क्या OBC की अबादी 5% है क्या होई नहीं सकता तो अगर उनके अबादी 5% नहीं है अगर उनके अबादी 50% है तो उनका 5% बजट पे कंट्रोल क्यों है उनका 50% बजट पे कंट्रोल क्यों नहीं है अब जब मैं ये सवाल उठाता हूँ बीजेपी के लोग का अपने लग जाते है नरेंद्र मोदी जी भाग जाते है अमें चाजी कुछ और कहते है हिंदू मुस्लिम कहेंगे नफरत फैलाने के कोशिश करेंगे बाइऄ और मेनों देश के सामने एकी मुद्धा है कास सेंसस वबीजी कितने है और उटकी भागीदारी कितने होनी चाहिए ये हिंदूस्त्तान के सामने सबसे बड़ा सवाल है और Congress Party की हिंदूस्तान में सरकार है ज़ी पहला काम यह हम करके दिखाएंगे अब BJP के पास मज़े की बात सुनिए कास सेंसर्स Congress Party ने किया जब हमारी सरकार थी हमने किया सारे के सारे आंख़े नरेंद्र मोदीजी के पास है हिंदुस्तान में कौन सी जाद की कितनी अबादी है हिंदुस्तान की सरकार जानती है हिंदुस्तान में OBC कितने है हिंदुस्तान की सरकार जानती है नरेंद्र मोदी हिंदुस्तान के OBC को ये बताना नहीं चाहते है कि आप कितने हो क्योंकि वो आपको भागीदारी नहीं देना चाहते है वो आपको सच्ची शक्ती नहीं देना चाहते है वो आपके लोगों को विधान सभा में बिठा देते है मगर फिर उनको बिल्कुल चुप करा देते है हम चाहते है कि सब की भागीदारी हो किसानों को सही दाम मिले ये सब का हिंदुस्तान है दो तीन उद्योग पत्यों को नहीं है इसलिए हमारा पहला काम का सेंसस होगा और जैसे ही हमारी सरकार आएगी हम देश को पता देंगे इस देश में कितने OBC है कौन से कितने जाद की अवादी है ये अगर हमें सच मुझ में हिंदुस्तान की जनता को शक्ती देनी है तो जैसे कमलनाज जी का X-ray हुआ था हमाराई हुई थी वैसे हम हिंदुस्तान का हमाराई हिंदुस्तान का X-ray करा के देंगे आप सब का दिल से बहुत-बहुत धन्यवाद, नमस्कार, जैहिद वैल के दूई बहुत-बहुत धन्यवाद सबसे पहले राउल जी का मेरा निवेदा ने सबसे की दो मिनिट ये स्वायती स्वेक्शन भी आए कमल नाज जी ने मुझे याद दिलाया देखिए कमल नाज जी ने यहाँ पे 27 परसेंट रेजर्वेशन OBC को दिलवाया था कानून पास किया था और BJP के लोगों ने पीचे से उसे रद किया